दोस्तों, ipl के रिगार्डिंग एक बेहद ही शॉकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है। ऐसी संभावनाएं है कि तीन अफगानी प्लेयर इस साल ipl मिस कर सकते हैं। तो दोस्तों, कौन है वो तीन प्लेयर, ये जानने के लिए वीडियो को आगे देखते रहें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे क्रिकेटिंग न्यूज़ और ipl के न्यूज़ देखने के लिए। अगर इस वीडियो से आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिलता है तो कृपया इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Crick Xpress. तो दोस्तों, Afghanistan Cricket Board के यानी कि एसीबी के mujeeb ur rahman, naveen ul haq और fazalhaqfarooqi को अगले दो साल के लिए एनओसी देने की संभावना नहीं जताई गई है Afghanistan Cricket Board की तरफ से। इससे इंडियन प्रीमियर लीग यानी ipl 2024 सीजन में उनका खेलना संदिग्ध बना हुआ है। एसीबी द्वारा जारी नोटिस के अनुसार बोर्ड ने इन सभी खिलाड़ियों के लिए 2024 के एनुअल अनुबंध में विलंब करने का फैसला किया है और उन्होंने मामले को पूरी तरह से जांच करने के लिए एक समिति का गठन किया है, क्योंकि इन खिलाड़ियों ने 1 जनवरी से अपने केंद्रीय अनुबंध से मुक्त होने की इच्छा व्यक्त की थी। एसीबी ने अपनी वेबसाइट पर कहा है, इन खिलाड़ियों का केंद्रीय अनुबंध पर हस्ताक्षर नहीं करने का आग्रह वाणिज्यिक लीगों में उनकी भागीदारी अफगानिस्तान के लिए खेलने पर अपने व्यक्तिगत हितों की प्राथमिकता देना है, जिसे एक राष्ट्रीय जिम्मेदारी माना जाता है। एसीबी ने कहा है, Afghanistan Cricket Board ने इन खिलाड़ियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कदम उठाने का फैसला किया है। अफगानिस्तान भारत के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेलने की तैयारी कर रहा है, जिसका पहला मैच होना है ग्यारह जनवरी को मोहाली में और दूसरा मैच होगा चौदह जनवरी को इंदौर में और तीसरा मुकाबला खेला जाएगा सत्रह जनवरी को बेंगलुरु में। बोर्ड ने कहा कि मुजीब, नवीन और फारूकी ने भी राष्ट्रीय टीम की सीरीज में भाग लेने के लिए उनकी सहमति पर विचार करने का अनुरोध किया है। इसी महीने ipl 2024 के लिए नीलामी हुई है और नीलामी के दौरान मुजीब को कोलकाता नाइट राइडर्स ने दो करोड़ रुपए में अपने साथ जोड़ा था, जबकि नवीन को लखनऊ सुपर जायंट्स और फारूकी को सनराइजर्स हैदराबाद ने रिटेन किया है। एसीबी ने कहा कि इन तीनों खिलाड़ियों को दी गई एनओसी तुरंत रद्द कर दी जाएगी। इन तीनों खिलाड़ियों ने अक्टूबर-नवंबर में पचास ओवर के विश्व कप में अफगानिस्तान का प्रतिनिधित्व किया था। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, एसीबी इन तीन खिलाड़ियों को खेलने का परमिशन देंगे? तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है, एसीबी इन तीन खिलाड़ियों को ipl 2024 में खेलने का एनओसी देगा? आप अपना विचार कमेंट कीजिए।